हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राजेश और आज बात करने वाले हैं मनोविज्ञान के। मनोविज्ञान के तीस महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए लाया हूं, जो इम्पोर्टेंट है परीक्षाओं के लिए, खास करके आपको जेटेट और सीटेट के लिए। ये दो परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। और शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है कि आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए इतना मेहनत करता हूं तो आप लोग का भी कुछ फ़र्ज बनता है कि आप एक छोटी सी लाइक ज़रूर दे दीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए ताकि वो भी कुछ फ़ायदा उठा लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स आ चुके हैं मोबाइल के स्क्रीन पे और आज हम लोग सीखेंगे तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। तो पहला सवाल ये आपके सामने है फ्रेंड्स, जीन पियाजे की संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं के अनुसार जिसे पूर्व प्रयत्नात्मक काल माना जाता है, निम्न में से किससे संबंधित है? तो चार ऑप्शन है, इन, इंदिरा गति अवस्था से, दूसरे में है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था से, तीसरे में है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था से और चौथे में है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था से। तो आपको ये चार ऑप्शन है, आप थोड़ा लगाइए ठीक इसमें। तो मैं आपको पहले बता देना चाहता हूँ कि ये जो जीन पियाजे के जो अवस्था विकास की अवस्था है, इसमें से ये अवस्था जो है इंद्रिय गति अवस्था, इस अवस्था में जन्म से जन्म से दो साल, ठीक है, यानी जन्म से जीरो से दो साल तक इसमें रखा गया है। फिर आगे बात आती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ये है आपको दो से सात साल के बीच। फिर मूर्त संक्रियात्मक व्यवस्था आती है सात से बारह साल के बीच और ये औपचारिक संक्रियात्मक व्यवस्था आती है बारह साल से ऊपर, ठीक है। तो इस, इसका सही आंसर होगा, इसका सही आंसर सी होगा, ये पूर्व संक्रियात्मक अवस्था से होगा। अगला सवाल चलते हैं। दूसरा सवाल है, एक व्यक्ति के जीवन में नाम व प्रशंसा कमाने की इच्छा किस प्रकार का अभिप्रेरक है? तो चार ऑप्शन है, ए में है आंतरिक अभिप्रेरणा, बी में है बाह्य अभिप्रेरक और सी में दैहिक अभिप्रेरक और डी में है मनोवैज्ञानिक अभिप्रेरक। तो चार ऑप्शन इस आपके सामने है। ये जो फ्रेंड्स, ये जो नाम व प्रशंसा, तो चार ऑप्शन है, तो इसका सही आंसर फ्रेंड्स होगा आंतरिक अभिप्रेरक होगा, ए आंसर होगा। इसको मैकडूगल ने परिभाषित किया फ्रेंड्स। आगे चलते हैं, तीसरा, क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन खाली जगह ने किया था। क्रिया प्रसूत पावलोव है पहले में, पावलोव है, दूसरे में स्किनर है, थॉर्नडाइक है और कोहलर है। चार ऑप्शन है, इसका सही आंसर होगा स्किनर, आंसर बी होगा। चलिए अगला सवाल, चौथा, अल्बर्ट बंडूरा निम्न में से किस सिद्धांत से संबंधित है? ए में सामाजिक अधिगम सिद्धांत, बी में व्यवहारात्मक अभिगम व्यवहारात्मक सिद्धांत, सी में विकास का संज्ञानात्मक सिद्धांत और डी में है विकास का मनोवैज्ञानिक सामाजिक सिद्धांत। तो चार ऑप्शन है, इसका सही आंसर होगा सामाजिक अधिगम सिद्धांत।
चलिए पांचवा सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का नियम नहीं है? <coughs> तो ए में है तत्परता का नियम, बी में तनाव का नियम, सी में प्रभाव का नियम और डी में अभ्यास का नियम। तो इस, इस इसके जो नियम के प्रतिपादक हैं वो थार्नडाइक है फ्रेंड्स। थार्नडाइक ने, मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ, थार्नडाइक ने सीखने का नियम का प्रतिपादित किया है। तो इसमें से तीन प्रकार के उन्होंने बताया, तत्परता बताया, प्रभाव बताया और अभ्यास बताया। तो ये इसका सही आंसर नहीं है, तो ये गलत है, बी गलत है, यानी कि आंसर क्या होगा, बी होगा। अगला सवाल, वंशानुक्रम के संदर्भ में गलत कथन निम्न में से कौन सा है? ए में वंशानुक्रम बालक का लिंग निर्धारित करता है, बी में यह शारीरिक संगठन में महत्वपूर्ण योगदान देता है, सी में यह जुड़वा बालकों के जन्म में योगदान देता है, डी में इसमें रुचि, अभिवृत्ति, पसंद नापसंद तथा मस्तिष्क की, बस इतने से है, <laughs> कट गया इसका। तो सही आंसर इसका क्या होगा? गलत क्वेश्चन को चुनना है तो वंशानुक्रम बालक के लिंग निर्धारित करता है, बिल्कुल सही है। यह शारीरिक संगठन में महत्वपूर्ण योगदान देता है, बिल्कुल सही है। यह जुड़वा बालकों को जन्म दे सकता है, बिल्कुल सही है। इसमें रुचि, अभिवृत्ति, पसंद नापसंद, ये गलत है फ्रेंड्स, यानी कि आंसर क्या होगा, डी होगा। वंशानुक्रम से रुचि को कोई मतलब नहीं है, अभिवृत्ति कोई मतलब नहीं है, पसंद नापसंद को कोई मतलब नहीं है, यानी कि ये गलत है। तो चलिए अगला, निम्न में कौन, निम्न में से कौन रचनात्मक आंकलन का एक उपयुक्त उपकरण नहीं है? दत्त कार्य, मौखिक प्रश्न, अवधि परीक्षा, प्रश्न व खेल। तो सही आंसर इसका होगा दत्त कार्य, आंसर ए होगा। आठवां सवाल, सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? थार्नडाइक, कोहलर, पावलोव और वुडवर्थ। तो सही आंसर इसका होगा कोहलर, यानी कि आंसर क्या होगा, बी आंसर होगा, कोहलर इसका आंसर होगा। नौवां सवाल, कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियम नियमित करने की प्रक्रिया है। प्रेरणा, संवेदना, सीखना, प्रत्यक्षीकरण। तो सही आंसर है सीखना, यानी कि सी आंसर होगा। दसवां सवाल, विस्मृति कम करने का उपाय है। सीखने में कमी, सीखने की त्रुटिपूर्ण विधि, पाठ की पुनरावृत्ति, स्मरण करने में कम ध्यान देना।
तो सही आंसर इसका होगा पाठ की पुनरावृत्ति। दस का आंसर क्या होगा? सी होगा। ग्यारह नंबर, क्रोध व भय प्रकार है, अभिप्रेरणा है, परिकल्पना है, संवेग है, मूल प्रवृत्ति है। सही आंसर इसका होगा संवेग है। क्रोध एवं भय क्या है? एक संवेग है। आगे चलते हैं बारह नंबर सवाल, समावेशित विद्यालय योजना के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? ए में है समानता की भावना का विकास, बिल्कुल सही है। बी में धनात्मक आत्मसम्मान का विकास, बिल्कुल सही है। सी में है विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों, विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों में आत्महीनता की भावना का विकास, ये यहाँ पर बिल्कुल गलत लग रहा है। आगे देखते हैं डी, विशेष बालकों के नैतिक आचरण को उठाना, ये भी सही है, यानी कि इसमें से सी नंबर क्वेश्चन जो है, सी नंबर पॉइंट जो है गलत है, तो आंसर सी होगा। चलिए तेरह नंबर, चिंतन अनिवार्य रूप से है, एक क्रियात्मक गतिविधि है, भावनात्मक व्यवहार है, संज्ञानात्मक गतिविधि है, मनोगतिक प्रक्रिया है। तो चिंतन बता दूं आपको कि चिंतन एक मनोगतिक प्रक्रिया है, यानी कि आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? डी आंसर होगा। आगे बात करते हैं चौदह नंबर सवाल, मनोविज्ञान का क्षेत्रवादी सिद्धांत दिया कर्ट लेविन ने, सी टी मॉर्गन ने, लियोन फेस्टिंगर ने और हेनरी गोगार्ड ने। तो इसका सही आंसर ए होगा, कर्ट लेविन ने दिया है। आगे बात करते हैं पंद्रह नंबर, पद संवेगात्मक क्रांति किस अवस्था से अधिक जुड़ा हुआ है? पद संवेगात्मक क्रांति किस अवस्था से अधिक जुड़ा हुआ है? शैशवावस्था से, बाल्यावस्था से, किशोरावस्था से और प्रौढ़ावस्था से। तो सही आंसर इसका होगा किशोरावस्था से जुड़ा हुआ है। आंसर क्या होगा? तो पंद्रह का सी आंसर होगा, किशोरावस्था से जुड़ा हुआ है। सोलह नंबर सवाल, किसने बहुबुद्धि सिद्धांत प्रतिपादित किया? हाँ, अल्फ्रेड बीने ने, हॉवर्ड गार्डनर ने, फ्रांसिस गाल्टन ने और बी एम ब्लूम ने। तो बहुबुद्धि सिद्धांत मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ। तो इसका सही आंसर फ्रेंड्स होगा हॉवर्ड गार्डनर ने, यानी आंसर बी होगा। अगला सवाल, निचली कक्षाओं में पढ़ाते समय शिक्षक को प्राथमिकता देनी चाहिए व्याख्यान विधि को, दत्त कार्य को, कहानी कथन को, समूह चर्चा को। सत्रह का आंसर क्या होगा? कहानी कथन होगा। इसका आंसर सी होगा। निचली कक्षाओं में फ्रेंड्स कहानी कह करके जो शिक्षक है बच्चों में रुचि पैदा करके पढ़ाई को आगे बढ़ा सकते हैं। अठारह नंबर सवाल है, बैटरी, खाली जगह बैटरी का प्रयोग निम्न में से किसके मापन हेतु किया जाता है? व्यक्तिगत रुचि, बुद्धि और अधिक्षमता। तो सही आंसर इसका होगा बुद्धि।
आगे चलते हैं उन्नीस नंबर, मानव विकास की यह अवस्था जिसे सुनहरी अवस्था कहा जाता है। मानव विकास की यह अवस्था जिसे सुनहरी अवस्था कहा जाता है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था। तो इसका सही आंसर होगा बाल्यावस्था आंसर होगा। बाल्यावस्था की उम्र क्या होती है फ्रेंड्स? पाँच साल से बारह साल। इसको क्या कहा जाता है? सुनहरी अवस्था कहा जाता है। यहाँ पर बात करते हैं किशोरावस्था की, तो इसे टीन एज कहा जाता है, है ना। तो ये बात भी आपको जानकारी रखना होगा। आगे चलते हैं बीस नंबर, वह विशेषता जो कि सहयोगात्मक स्थिति की सीमा में नहीं है। वह विशेषता जो कि सहयोगात्मक स्थिति की सीमा में नहीं है, आमने सामने अंतःक्रिया, वैयक्तिक जवाबदेही, कार्यों पर जोर, शिक्षण केंद्रित, सॉरी शिक्षक केंद्रित। तो सही आंसर इसका होगा शिक्षक केंद्रित। वह विशेषता जो कि सहयोगात्मक स्थिति की सीमा में नहीं है, शिक्षक केंद्रित। हमारे जो स्कूल स्कूल जो होते हैं फ्रेंड्स, वो बालक केंद्रित होते हैं, शिक्षक केंद्रित नहीं होते हैं, है ना। बालक पर फोकस किया जाता है। तो आगे चलते हैं इक्कीस नंबर, आठ वर्ष के सुधीर की मानसिक आयु दस वर्ष है, उसकी बुद्धि लब्धि कितनी है? अस्सी, सौ, एक सौ दस और एक सौ पच्चीस। तो बुद्धि लब्धि निकालने का देखिए मैं सूत्र बता देता हूँ आपको कि आठ वर्ष का सुधीर है, है ना, ये आठ वर्ष का सुधीर है, मानसिक आयु बटे वर्तमान आयु गुने एक सौ इसका होता है सूत्र है। तो मानसिक आयु कितनी है इसकी? दस वर्ष, दस बटे वास्तविक आयु कितनी है? आठ वर्ष। इसको गुना कितना से करेंगे? एक सौ से। अब इसको काट दीजिए, काटिए पचास, है ना, चार, फिर इसको दो, पच्चीस, फिर दो को काट दिए पाँच, कितना होगा? पच्चीस पचे पच्चीस से एक सौ पच्चीस। तो आंसर क्या होगा? डी आंसर होगा। तो बुद्धि लब्धि इस प्रकार से आप भी बुद्धि लब्धि को निकाल सकते हैं। मानसिक आयु यानी कि वर्तमान मानसिक आयु जितनी जितने साल की है ऊपर में रखेंगे, नीचे में वर्तमान आयु रखेंगे, गुने सौ करेंगे और बुद्धि लब्धि निकल जाएगा। चलिए आगे बाईस नंबर सवाल, एक सिद्धांत के रूप में निर्मितिवाद, एक सिद्धांत के रूप में निर्मितिवाद। ए में है अनुकरण की भूमिका पर केंद्रित होता है, अधिगमकर्ता को स्वयं के शब्दों का निर्माण करने की भूमिका पर जोर देता है। सी में सूचनाओं को रटने तथा प्रत्यास्मरण द्वारा परीक्षा पर जोर देता है। डी में शिक्षक की भूमिका प्रधान भूमिका पर जोर देता है। सही आंसर इसका होगा बी आंसर होगा, अधिगमकर्ता को स्वयं के शब्दों का निर्माण करने की भूमि पर भूमिका पर जोर देता है। तो इसका आंसर क्या हुआ? बी हुआ। अगला सवाल, कोहलबर्ग का सिद्धांत निम्न में से किस विकास से संबंधित है?
भाषा विकास, सामाजिक विकास, नैतिक विकास और शारीरिक विकास। तो कोहलबर्ग जो है उन्होंने नैतिक विकास पर जोर दिया था। इसका आंसर सी होगा। बच्चों के नैतिक विकास पर इन्होंने जोर दिया था। चलिए अगला सवाल, इरफान खिलौने तोड़ता है तथा उसके अवयवों को देखने के लिए उसे अलग-अलग कर देता है, आप क्या करेंगे? ए में है इरफान को कभी भी खिलौने के साथ खेलने नहीं देना चाहिए, सदैव कड़ी नज़र रखना चाहिए। बी में है, सी में उसकी जिज्ञासु प्रवृत्ति को बढ़ावा देंगे तथा उसकी ऊर्जा को दिशा प्रदान करेंगे। डी में है उसे बताएंगे खिलौने नहीं तोड़ने चाहिए। तो इसमें है इसका सही आंसर होगा कि उसकी जिज्ञासु, यानी कि इसका सी आंसर होगा फ्रेंड्स, उसकी जिज्ञासु प्रवृत्ति को बढ़ावा देंगे। यानी खिलौना तोड़ता है और फिर उसको क्या करता है, अलग अलग कर देता है कि यानी कि वह कुछ क्या करता है, सृजनात्मक विकास करना चाहता है, तो उसमें क्या करेंगे हम, सहयोग देंगे। सी आंसर होगा। पच्चीस नंबर, एक शिक्षण विधि में दो या अधिक शिक्षक सहयोग पूर्वक विषयों की योजना बनाते हैं, पूरा करते हैं तथा सदैव विद्यार्थियों पर इसके प्रभाव का मूल्यांकन आवृत्ति रूप से करते हैं। यह विधि है श्रव्य दृश्य शिक्षण, टोली शिक्षण, दृश्य शिक्षण, व्यक्तिक शिक्षण। तो इसका आंसर होगा फ्रेंड्स टोली शिक्षण होगा इसका आंसर। क्या होगा आंसर? बी होगा। आगे बात करते हैं, व्यवहार का संवेगात्मक पहलू निम्न में से संबंधित है। सीखने के संज्ञानात्मक पक्ष से, सीखने के भावनात्मक पक्ष से, सीखने के क्रियात्मक पक्ष से और सीखने के मनोवैज्ञानिक पक्ष से। सही आंसर है सीखने के भावनात्मक पक्ष से। आगे बात करते हैं, एक अच्छा विद्यालय वह है, ए में जो कड़ी प्रतियोगिता की भावना पर जोर देता है, बी में जहां प्रत्येक बालक खुशी का अनुभव करे तो वह बिना एक दूसरे के सहयोग से में वैयक्तिक रूप से सीखे, सी में जो बालक के सामाजिक स्तरीकरण को समझे तथा कक्षा के वातावरण को प्रगतिशील व प्रेरणास्पद बनाए, डी में जो आदर्श उत्तरों को याद करने पर जोर दे। सही आंसर इसका फ्रेंड्स सी होगा। सही आंसर इसका क्या होगा? सही आंसर सी इसका आंसर होगा। आगे बात करते हैं, एक कक्षा में एक शिक्षक पढ़ाने के लिए बाल केंद्रित उपागम का प्रयोग कर रहा है, यह तरीका उपयुक्त नहीं है। ए में समूह वार्तालाप के लिए, बी में प्रोजेक्ट विधि के लिए, सी में प्रदर्शन के लिए, डी में प्रश्नोत्तर के लिए। सही आंसर होगा प्रदर्शन के लिए। सही आंसर इसका क्या होगा? प्रदर्शन के लिए, यानी कि आंसर सी होगा। आगे, जब एक क्षेत्र का अधिगम दूसरे क्षेत्र के अधिगम में सहायता करता है तो उसे कहते हैं अधिगम का धनात्मक अंतरण, अधिगम का ऋणात्मक अंतरण, अधिगम का शून्य अंतरण, अधिगम का परम अंतरण।
सही आंसर इसका होगा अधिगम का धनात्मक अंतरण। अंतिम सवाल, एक अच्छे शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण गुण है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है ये। ए में है विषय वस्तु का पूर्ण ज्ञान, बी में है अच्छा संप्रेषण कौशल, सी में विद्यार्थियों के हित का ध्यान रखना, डी में उपयुक्त सभी। तो सही आंसर इसका होगा, ये सारे गुण शिक्षकों में होने चाहिए, तो इसका सही आंसर डी होगा। तो फ्रेंड्स ये था तीस महत्वपूर्ण सवाल।
तो फ्रेंड्स ये थे तीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो मनोविज्ञान से लिया गया था और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आ गया फ्रेंड्स तो लाइक कर दीजिए, शेयर, और अगर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए।